जय गणेश बाबा की। सकट चौथ के दिन हमें भूल कर भी कुछ गलतियाँ नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इससे गणेश बाबा नाराज़ हो जाते हैं। नंबर एक, सकट चौथ व्रत में महिलाओं को भूल कर भी तुलसी दल की को श्री गणेश जी को नहीं चढ़ाना चाहिए। नंबर दो, रात्रि में चंद्रमा को अर्घ देने से पहले व्रत नहीं खोलना चाहिए। नंबर तीन, सूर्य चंद्रमा को अर्घ देते समय उस जल के छींटे आपके पैरों पर ना पड़े, यह ध्यान रखना चाहिए। नंबर चार, पूजा करते समय, कहानी सुनते समय आपका दक्षिण दिशा की तरफ़ मुख ना हो। नंबर पाँच, इस व्रत को महिलाएँ अपने बच्चों की कामयाबी, तरक्की और दीर्घायु के लिए रखती हैं, इसलिए आज के दिन बच्चों को कोई भी अपशब्द ना बोलें, उन्हें ना डांटें। नंबर छः, व्रत वाले दिन किसी दूसरों की निंदा, चुगली, बुराई ना करें। नंबर सात, सौभाग्यवती महिलाएँ बिना श्रृंगार के पूजा ना करें। मांग में सिंदूर और हाथों में लाल हरी चूड़ियाँ ज़रूर पहनें। व्रत वाले दिन नाखून और बालों को ना काटें। जय श्री कृष्णा।